हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope you all are fine. तो बच्चों स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 13, जो कि है don't be afraid of the dark. Afraid means डरना, है ना। तो जो बच्चे होते हैं उन्हें काफ़ी डर लगता है, अ, अंधेरे से, और यह एक पोएम है जिसमें रस्किन बॉन्ड की, जो कि वो बता रहे हैं कि बच्चों को जो है डार्क से नहीं डरना चाहिए क्योंकि कुछ नहीं होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Don't be afraid of the dark, little one. The earth must rest when the day is done. तो जो पोइट है वो कह रहे हैं कि don't be afraid of the dark, dark से या अंधेरे से या रात से कभी डरना नहीं चाहिए। छोटे बच्चे, little one, the earth must rest, जो अर्थ है वो इस टाइम पर क्या है, रेस्ट में है। And when the day is done, और कब जाती है रेस्ट में, जब पूरा दिन हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, तो अर्थ जाती है रात में थोड़ा सा रेस्ट में, अंधेरा हो जाता है, सब काम करना बंद कर देते हैं, सोने चले जाते हैं, और फिर दूसरा दिन होता है, फिर स्टार्ट करते हैं। तो इसलिए जब डे कंप्लीट हो जाता है देन द रस, अ, जो अर्थ है वो रेस्ट पर चली जाती है। The sun must be harsh but moonlight never. तो जो सन है वो स्ट्रिक्ट हो सकता है, लेकिन जो मून लाइट होती है वो कभी भी ऐसा नहीं करती। कभी होता है कि मून लाइट से प्रॉब्लम हो रही है, चाँद की रोशनी से प्रॉब्लम हो रही है, जबकि सनलाइट से प्रॉब्लम हो जाती है कि धूप बहुत तेज़ है, आँखों में लग रही है, पसीने आ रहे हैं, गर्मी बहुत हो गई है, तो सन हार्श हो सकता है, लेकिन मूनलाइट कभी भी हार्श नहीं हो सकती। And those stars will be shining forever and ever. और जो स्टार्स होते हैं रात में, एक तो मून ही इतना प्यारा होता है, ऊपर से जो स्टार्स होते हैं वो हमें रोशनी देने के लिए बने हैं, हमेशा के लिए। Be friends with the night, there is nothing to fear. जो हमें छोटे बच्चे होते हैं उन्हें काफ़ी डर लगता है, उन्हें डर नहीं लगना चाहिए, उन्हें फ्रेंडशिप कर लेनी चाहिए रात से, है ना। इसमें डरने की कोई बात ही नहीं है। Just let your thoughts travel to friends far and near. बस जो थॉट्स चल रहे हैं अपने माइंड में, जो आपके, अ, थॉट्स हैं, travel to friends far and near, जो, अ, आपके दोस्त आ रहे हैं, जो दूर हैं, जो पास हैं, उनके बारे में जो आप सोच रहे हैं। By day it does seem that our trouble won't cease. और जैसे ही दिन आएगा ये आप देखोगे कि जो आपके ट्रबल हैं, जो परेशानियां हैं, वो आपके साथ नहीं होंगी, वो ख़त्म हो जाएंगी। But at night, late at night, the world is at peace. लेकिन रात में एकदम लेट एट नाइट एंड जो वर्ल्ड है वो किस में चला जाता है, पीस में, काफ़ी शांति में, राइट। तो बच्चों ये है पोएम। चलिए एक्सरसाइज करते हैं।
What does the earth do when the day is over? तो अर्थ क्या करती है जब डे ओवर हो जाता है तो अर्थ जो है रेस्ट पर चली। What happens when the day is over? क्या होता है जब डे ओवर होता है तो? तो मून आता है एंड स्टार्स होते हैं, है ना, काफ़ी शांति होती है, पीसफुल माहौल होता है, तो ये सब होता है। What does the poet want us to do at night? क्या करना चाहिए रात में? रात में घबराना नहीं चाहिए, बस आप सोचो अपने फ्रेंड के बारे में, आप कल क्या करेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में प्लानिंग्स करो ये, लेकिन अंधेरे से या रात से कभी डरना नहीं चाहिए। Pick the correct option. The poet suggest to the child not be afraid of the earth, dark और नाइट। तो किससे नहीं डरना चाहिए? Dark. The poet tells that there is nothing to dash, near, peace और fear. Fear. The earth must dash when the day is done. Clean, rest, shining. So rest. True, false. The stars always shine day and night. है ना? No, stars shine करते हैं only in the night. False. The poet tells the child to think of friends after it is dark. तो पोइट जो है चाइल्ड को बोलते हैं थिंक ऑफ फ्रेंड, मतलब रात में आप अपने दोस्तों के बारे में सोचो जो कि, अ, आपके दूर है या फिर पास है उनके बारे में। True. The poet tells the child to be afraid when it is dark. No, poet क्या कहते हैं? Don't be afraid. False. Okay बच्चों, तो ये है सारा पोएम के, अ, बारे में, और मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you so much.